नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है MF Farming YouTube चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो है Sonalika World Track RX 90 की दोस्तों सिकंदर सीरीज का Tractor 4x4 Variant के अंदर बहुती शांदार Tractor दोस्तों आप इसकी लुक देख सकते हैं और इस Tractor का जो प्राइस है दोस्तों और कंपनियों के मुकाबले 90 HP में दोस्तों आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा और Sonalika के Tractor की पावर तो आप जानते ही है फाइबर छत्री के साथ ये कंपनिय फीटिड आती है दोस्तों तो इसका प्राइस में आपको बता दूँ लगबग इसका प्राइस जो है दोस्तों 11 लाक रुपए के आसपास मिलेगा नोन AC कैबिन के अंदर दोस्तों और आवर ओल ट्रेक्टर के बारे में आपको मैं पूरी जानकारी दे देता हूँ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों 4x4 के अंदर फ्रंट टायर जो हैं 12 के टायर है और बैक टायर है दोस्तों वो हैं 18 के टायर तो इस ट्रैक्टर में उपर फाइबर छत्री के साथ बहुती शांदर लुक बन जाती है यहाँ पर साइडों में वेट दिया गया है टायरों के अंदर और साइडों में मडगार वगारा जो फुल का फुल सिस्टम है एक वैवस्थे धंग से जचाया गया है ट्रेक्टर पर और बहुती शांतर लोग मेंटेन कीगी है ट्रेक्टर की यहाँ पर ट्रेक्टर के अगर फरंट से लोग देखते हैं तो दोस्तों बोडी के अंदर आपको इस ट्रेक्टर में लाइटे मिल जाती है बहुती शांतर लोग बना देती हैं इसके अंदर और फुली जो कंपनी द्वारा बताया जा रहा है कि बहुती हैवी क्वाल्टी इस ट्रेक्टर के अंदर मैंटेन कीगी है ऐक्सल से लेकर फुली बोडी और इंजन जो कुछ भी है बहुती सालो साल चले ऐसी चीज़ इस ट् यहां पर इंजन के बारे में बात करते हैं दोस्तों 4,87cc का इंजन है और 2000 इंजन रेटीड आर पिम है दोस्तों वाटर कूल्ड इंजन है डबल कलच है इसके अंदर इंडिपेंडेंट है दोस्तों और 4-stroke इंजन है जैसा कि आप सभी जानते हैं 4-stroke ही होता है ट्रेक्टर सके हैं और यहां पर टायरों के अंदर वेट लगा रखा है इन्होंने बहुत ही सहलियत कर दी सलब वगारा ना निकाले ट्रेक्टर और पीछे से ट्रेक्टर के लुक जो है दोस्तों इसकी हाइट की वज़े से बहुत ही शानदार लुक बन जाती है अठारा के टायर के साथ ब बहुते टंपर वगरा उठाने के लिए होते हैं अलग-अलग फार्मिंग के इंप्लिमेंट आप यहां पर लगा सकते हैं दोस्तों और बैक साइड में आप देखेंगे यहां पर थ्री लिंकेज वाली सेंसिंग आपको मिल जाती है अलग-अलग इंप्लिमेंट को इजली चलाने के लिए 540 पीटियो है और 540 इकनोमिक पीटियो इसके अंदर आपको मिलेगा दोस्तों पीछे यहां पर लाइट मिलेगी रात को किसान अगर काम करते हैं तो अच्छी सहलियत मिले और उपर फाइबर की छतरी बहुत ही शांदार फीटिंग के साथ है ताकि अगर ट बास की नंबर प्लेट लगाई गई है बहुत ही एक अपने आप में लुक बना देती है पीछे से ट्रेक्टर की दोस्तों यह कोई सपोंसर वीडियो नहीं है मैं सिर्फ आपकी जानकारी के लिए बता रहा हूं अगर चीज एक नंबर है तो दोस्तों आपको एक नंबर ही देती हो साइट देती भी हो दोस्तों लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई कमपनी देती होगी तो सोना लिका नहीं है अपना जो ट्रेक्टर लोंज किया बहुत ही शानदर है दोस्तों आपको इसके अंदर दोस्तों अगर फ्यूल टेंक की बात की जाए तो 77 लिटर का पोड़ लोक है बहुत ही शानदर लोक है अला कि जो अलग सभी ट्रेक्टर साते हैं सोना लिका के 725 वगएरा 35 वगएरा उन्हीं की तरह मीटर है लेकिन जो स्टेरिंग है थोड़ा सा अलग से यहां पर सैटल किया गया है थोड़ा सा वो लोक दी गई है ताकि जो हम पर लगा रहे हैं तो वो ऐसा लगना चाहिए कि भई चीज है तो यहां पर सटल सिफ्टिंग आपको मिलेगी हाथ से यहां पर रिवर्स कर सकते हैं इसको और साइड में यहां पर आपको पीटियो वगएरा सिफ्ट करने के लिए मिल जाते हैं फोर बाइफ चेंज करने के आपको यहां पर लिवर मिल जाता है साइड में आपको हैंड ब्रेक भी मिल जाता है और इस साइड हम यहां पर गेर की बात करें तो यहां पर आपको दोस्तो चार स्पीड बिल जाती हैं दोस्तो एक दो तीन और चोथा स्पीड ABC यहां पर आपको नीचे गेर दिया गया है और यहाँ पर लिफ्टो मैटिक बटन के साथ लिफ्टो के कंट्रोल है और स्टेरिंग के उपर बैटने के बाद इस ट्रैक्टर पर दोस्तो बहुत ही अच्छी फिलिंग आती है तो फ्रंट से बोनट टुटा कर देखते तो दोस्तो आपको यहाँ पर सेंसर के साथ जो फ्रंट में ड्राइ एर कलिंडर मिल जाता है दोस्तो अगर इसमें धूल मिटी ज़्यादा हो जाएगी तो आपको स्क्रीन पर इंडिकेटर करेगा उसके बाद यहाँ पर इंलाइन पंप के साथ चार्ज लेंडर इंजन है दोस्तो टर्बो चार्ज इंजन है याद रखिए ट्रबो चार्ज इंजन है जो कि ट्रेक्टर की पावर को बढ़ा देता है बहुती एक अच्छी पावर देता है बहुती अच्छी साउंड भी देता है तो ट्रबो चार्ज इंजन आपको यहाँ पर मिलेगा इंटर कूलर मिलेगा साथ में रेडियेटर मिलेगा तो इंजन को कोई गरमी नहीं होने वाले है जैसे कई बार कह देते हैं कि ज्यादा गरम हो जाएगा नबैच भी गाए तो ऐसी कोई समश्चा नहीं होने वाली है और सिंगल पीस बोनट है प्रेसर यहां पर लगाए गए हैं और आपको सिंगल प्रेस के साथ यह उपर उठ जाएगा तो इस तरह आप इसका ट्रेक्टर का ट्रबो देख सकते हैं दोस्तों यहां पर यह ट्रबो रहा और इस ट्रेक्टर में दोस्तों फ्रंट में बैटरी नहीं है हाला कि साइड में बैटरी रख रखी है अगर ट्रेक्टर में फ्रंट में बैटरी होती तो और अच्छा रहता साड़े गैरा लाक रुपए के आसपास के कीमत है दोस्तों और एसी कैबिन में भी आप इसको ले सकते हैं नोन एसी कैबिन में तो यह है ही दोस्तों ओईल एमेश्ट आपको इसके अंदर ब्रेक्ट भी मिल जाते हैं तो दोस्तों आपको वीडियो के अच्छे लगे नीचे कमेंट करके बताना मैंने आपको सारी जानकर इस वीडियो के अंदर दिया अगरे वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक करना धन्यवाद जैहिंदे झाल धन्यवाद जैहिंदे